क्या तुम तैयार हो हिमावारी? ये लो। आ? आ, ऐसा नहीं करते हिमावारी, तुम दोनों हाथों से इस बॉल को पकड़ो ऐसे करके। क्या तुम समझी?
हिमावारी, तुम्हें कितनी बार कहा है कि शीरो पर जादू मत किया करो।
हा?
तुम्हें इस तरह अजीब अजीब जादू नहीं करने हैं। आई बात समझ में? हाँ, वो मेरी बात सुनती ही नहीं है।
ये है एक जादुई शहर। इस शहर का नाम है हेना हेनासा। ये मिलकर बना है कासुकाबे, कोशिगाया और सुगा सिटी से।
ओ, आ जाओ आ जाओ। अरे आज फिर से स्पैरो पकड़ी गई है। आजकल ना तो कोई ईगल मिलता है ना ही कोई वल्चर, क्योंकि इंसान प्रकृति को खराब कर रहे हैं। अरे जाओ तुम वापस उड़ जाओ।
सुनिए डैड,
हम्म, क्या हुआ बेटा?
मैं इंसानों की दुनिया में जाना चाहता हूँ।
क्या?
क्या कहा? शिनचैन अकेले ट्रेनिंग के लिए जाना चाहता है? मैं ये नहीं मान सकती। इसके लिए वो बहुत ही छोटा है अभी।
देखो, जादू की दुनिया का ये भी नियम है कि जब भी कोई बच्चा पांच साल का हो जाता है तो वो अकेले ट्रेनिंग के लिए जाता है।
हाँ, मुझे जाना है, मुझे जाना है।
पर उसे तो अपना काम खुद करना भी नहीं आता।
मैं सब सीख जाऊंगा।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। अगर ये इंसानों की दुनिया में गया तो वहां सबको परेशान कर देगा।
मैं पक्का किसी को परेशान नहीं करूंगा, मैं वादा करता हूँ।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
प्लीज मान जाइए।
मैंने कहा ना कि बिल्कुल ही नहीं।
मॉम, आप मुझ पर भरोसा नहीं करती क्या?
आ, हाँ, ये तुम क्या कह रहे हो शिनचैन?
हमारे पड़ोसियों का लड़का भी तो गया था। मैं जितने भी दोस्तों को जानता हूँ वो सब गई है। प्लीज मुझे जाने दीजिए।
शिनचैन, मैं समझ गई, मैं तुमसे हार गई। तुम जा सकते हो। अब सुन लो, अगर तुमने जादू का गलत इस्तेमाल किया तो मैं तुम्हें सजा दूंगी, समझे? और तुम्हें हर वक्त जादू की दुनिया के नियमों का पालन करना होगा।
कौन से नियम?
वो तुम्हें पता है।
ठीक है मॉम, डैड, हिमावारी और शीरो, अब मैं चलता हूँ। हैया,
अपना ख्याल रखना।
मैं वहाँ से आपके लिए कुछ नहीं लाऊंगा।
ऐसा क्यों कहते हो बेटा?
और फिर इस तरह शिनचैन इंसानों की दुनिया में चला गया।
हम रहेंगे सदा तुम मुझे प्यारे लगते हो।
दोस्ती अपनी है।
ये अजीब से गाने की आवाज कहाँ से आ रही है? हाँ? हाँ?
अरे तुम नीचे कैसे गिर गए?
ये बात तो मुझे कहनी चाहिए थी। मुझे चोट लगी है।
मुझे माफ कर दो।
ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। अरे ये क्या, मुझे तो ट्यूशन भी जाना था।
मैं इस नुकसान की पूरी जिम्मेदारी लेता हूँ।
मुझे नहीं चाहिए, मुझे चोट लगी है, क्या करूँ?
ये अपने आप ही ठीक हो जाएगी।
हाँ, ऐसे कैसे बिना कोई मेडिसिन के ठीक हो सकते हैं भला?
लगता है तुम मुझे नहीं जानते।
मुझे तुम्हें जानने की कोई जरूरत भी नहीं है, समझ लो तुम।
ऐसी चोट तो मैं चुटकी बजाते ही ठीक कर सकता हूँ, क्योंकि मैं हूँ एक लाजवाब जादूगर।
क्या कहा जादूगर? ये, ये कोई मजाक का टाइम नहीं है। अ, अरे ये क्या, मुझे तो और भी ज्यादा चोट लग गई।
अरे वाह, अब तुम ठीक हो जाओगे।
आखिर तुम हो कौन? मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं।
तुम मेरी असलियत जान गए हो, अब मैं तुम्हारे साथ रहूंगा।
तुमने अपने बारे में मुझे खुद ही बताया है, अब मुझे पहले जैसा कर दो और जाने दो।
अरे मैं तुम्हारी चोट ठीक भी कर सकता हूँ।
अरे ये क्या, बस पाँच मिनट में मेरी ट्यूशन शुरू होने वाली है।
बिल्कुल भी फिक्र मत करो।
ये क्या अजीब सा बोले जा रहा है। अरे टाइम पीछे हो गया, वो भी तीस मिनट। हाँ, मुझे शांति मिली। ये तो सच है कि जादूगर सच में होते हैं, ये तो कमाल हो गया।
मेरी इतनी भी तारीफ मत करो।
बस एक ही मंत्र पढ़ने से तुमने वक्त तीस मिनट पीछे कर दिया है। हाँ, बस मेरी ही घड़ी पीछे हुई थी, इससे क्या फायदा हुआ भला?
अब क्या परेशानी है?
अब मैं क्या करूं?
क्या मत भूलना तुम्हारा बर्थडे। मुझे फर्क नहीं पड़ता, मुझे कुछ याद नहीं रहता।
उसकी वजह से ट्यूशन में देरी हुई, जिसकी वजह से परेशानी झेलनी पड़ी। मैं उसे दोबारा नहीं मिलना चाहता हूँ। मैं वापस आ गया।
ओ, तुम वापस आ गई। चलो जल्दी से टेस्टी कुकी खा लो। आज से मैं तुम्हारा ख्याल रखूंगा।
अरे कज़ामा, तुम वापस आ गए?
बताइए मुझे, ये हमारे घर में क्या कर रहा है मॉम?
कज़ामा बेटा, ऐसे बात नहीं करते। मैंने सुना है आज शिनचैन ने तुम्हारी बहुत मदद की है। इसने तुम्हारी चोट भी ठीक कर दी और ट्यूशन वक्त पर पहुंचने के लिए तुम्हारी मदद भी की है।
पर ये हुआ भी तो इसी की वजह से था ना मॉम।
कज़ामा, बस और कुछ मत बोलना, तुम्हारी मदद करना मेरा फर्ज था। अब प्लीज मुझे thank you मत बोलना।
वाह, तुम तो बहुत ही अच्छे हो। मैं तो चाहती हूँ कि आज रात तुम यहीं पर रुको।
ठीक है, आप कहती हैं तो रुक जाता हूँ।
अरे ये क्या,
खुशी से आंखों में आंसू आ गए ना।
मैं खुश नहीं हूँ।
कज़ामा, मुझे अपने कमरे में सोने देने के लिए thank you.
हाँ।
लेकिन सुनो, किसी को मत बताना कि मैं एक जादूगर हूँ। ये जादुई दुनिया का एक नियम है,
पर मुझे तो पता चल गया ना।
एक इंसान से कुछ नहीं होता।
नियम ऐसे बदल सकते हैं क्या? अगर बाकी सबको पता चल गया तो क्या होगा?
तो फिर मुझे अपनी दुनिया में वापस जाना होगा। जो जानते हैं कि मैं जादूगर हूँ, उन लोगों के दिमाग से मुझे अपनी सारी यादें हटानी होंगी।
हाँ? आ, ये तो बहुत मुश्किल है।
इसलिए मेरा ये राज सबसे छुपा कर रखना।
अरे नहीं, अगर तुम ऐसा करोगे तो मैं सबको बता दूंगा।
प्लीज। तो ये इंसानों की दुनिया का नाश्ता है।
मैं दूध डालता हूँ, तुम स्टॉप बोल देना।
रुक जाओ, रुक जाओ।
ऐसे नहीं, जितना दूध तुम्हें चाहिए उतना डाल दूं, फिर स्टॉप कहना, समझे तुम?
तुम्हें मुझे ये पहले बता देना चाहिए था, तुम अच्छे से नहीं समझाती।
तो तुम तैयार हो? क्या इतना ठीक रहेगा?
थोड़ा और डालो।
सच में?
तो दूध ग्रेविटी की वजह से टेबल पर गिर गया।
समझ में नहीं आता कि तुम इतनी फालतू बातें कैसे करते हो। मैं जा रहा हूँ।
मुझे अकेला छोड़कर जा रही हूँ। मैं इंसानों की दुनिया के नर्सरी स्कूल में जाना चाहता हूँ।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
ये देखो मेरी पेंटिंग।
हाँ, कज़ामा, ये तुम क्या कर रहे हो?
ये सब उसकी वजह से हुआ है।
इंसानों की दुनिया में थोड़ा घूम लेता हूँ। सुनो, क्या तुम नर्सरी स्कूल नहीं जाते?
आज मुझे फीवर हुआ है।
तो तुम कहाँ जाती हो?
क्या तुम्हें भी फीवर हुआ है?
मैं इंसानों की दुनिया में ट्रेनिंग करने आया हूँ।
हाँ, <laughs> अच्छा मजाक कर लेते हो।
मैं आजकल यहाँ पर रहता हूँ, तुम चाहो तो मुझसे मिलने आ सकते हो।
तुम्हारा शुक्रिया।
सुनो मसाओ, अब अंदर आ जाओ।
हेलो दीदी, मेरे दोस्त का ख्याल रखिएगा प्लीज।
हाँ?
कज़ामा सुनो, क्या हम तुम्हारे घर चल सकते हैं?
हाँ बिल्कुल।
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं।
इसे क्या हुआ?
आज इससे क्या हो गया है?
मुझे उसका और ज्यादा ख्याल रखना होगा। मैं वापस आ गया।
तुम्हारा स्वागत है।
ओ, तो तुम वापस आ गए? मेरा बुखार ठीक हो गया था इसलिए मैं यहाँ आ गया। कज़ामा, वैसे तुम्हारा घर बहुत अच्छा लग रहा है।
मैं तो अपने दोस्तों को नहीं ला पाया, पर शिनचैन तुमने अपने दोस्त को बुला लिया।
माफ करना, मैं यहाँ आया तो तुम्हें परेशानी हुई।
वो दरअसल
कज़ामा इस तरह अपने दोस्तों को रुलाया नहीं करते हैं।
मैंने जानबूझकर नहीं किया।
हेलो दोस्तों, हम तुमसे मिलने आए हैं। हाँ? तुम हमारे साथ खेलना नहीं चाहते हो, पर तुमने मसाओ को बुलाया हुआ है खेलने के लिए, ये क्या है?
वो दरअसल बात ऐसी है।
तुमने ऐसा क्यों किया?
हाँ हाँ, हमें तुम्हारी ये बात अच्छी नहीं लगी।
मुझे ये परेशानी क्यों झेलनी पड़ रही है? तुम भी अजीब बातें करते हो।
मैं अपने घर के लिए भी एक ले जाना चाहता हूँ, मेरी डैड को अच्छा लगेगा।
शिनचैन के परिवार वाले इससे गिफ्ट की उम्मीद रखते हैं।
मुझे भूख लग रही है, कुछ खाते हैं। मेरी प्राइवेट बातों पर ध्यान मत दिया करो।
प्राइवेट नहीं शिनचैन, प्राइवेट होता है।
अरे ये क्या हो गया? अरे कज़ामा, चलो फुटबॉल खेलते हैं।
आज मैं नहीं खेल सकता क्योंकि मैं अपने ट्यूशन के एक दोस्त के साथ घूमने जा रहा हूँ।
प्लीज मेरे साथ खेलो ना।
देखो, मेरे पास तुम जादूगरों के लिए खाली वक्त नहीं है। मैं एक इंसान हूँ और मुझे बहुत सारे काम होते हैं। लगता है मैंने कुछ ज्यादा ही बोल दिया।
अरे नहीं।
आ, आ, आ,
हम्म
वो बच गए।
अरे देखो,
अरे ये कैसे हो गया? यकीन नहीं हो रहा।
इस बच्चे ने
इसने तो कमाल ही कर दिया।
शिनचैन, अगर बाकी सबको पता चल गया तो क्या होगा?
मुझे जादुई दुनिया में वापस जाना होगा।
हाँ? अरे नहीं, हाँ?
अरे इस बच्चे को देखो। अरे ये तो उड़ रहा है, ये
बच्चे को
मुझे वापस जाना होगा।
कमाल का बच्चा है।
शिनचैन,
मेरी दोस्त कज़ामा, बाय बाय।
शिनचैन,
और मुझे उनके दिमाग से अपनी यादें मिटानी होंगी।
शिनचैन मत जाओ ना, तुम मेरे बेस्ट फ्रेंड हो है ना?
मुझसे दोस्ती करने के लिए शुक्रिया कज़ामा। तुम इंसानों की दुनिया सच में बहुत ही सुंदर है।
मत जाओ ना, मुझे तुम्हारे साथ खेलना है।
शिनचैन!
और फिर शिनचैन से जुड़ी सारी यादें उन लोगों के दिमाग से मिटा दी गई जो लोग शिनचैन को जानते थे। और फिर कज़ामा ने अपनी जिंदगी पहले जैसे शुरू कर दी, लेकिन
<laughs> हाँ? ऐसा क्यों होता है? ये गाना सुनकर मैं दुखी हो जाता हूँ।
अरे नहीं कज़ामा, क्या तुम्हें ये गाना अच्छा लग रहा है? बेकार चॉइस है।
चलो अब शुरू से शुरू करते हैं।
तुम्हें जादुई दुनिया के नियम मानने ही होंगे, पर एक बार हम लौट जाए तो हम फिर से कोशिश कर सकते हैं, समझे? इसलिए जाओ और अपनी ट्रेनिंग पूरी करने की कोशिश करो।
इस बार मैं इस दुनिया से अपने डैड के लिए कुछ ले जाना नहीं भूलूंगा।
ठीक है, पर मेरे ऊपर से तो हटो।
हमारे परिवार का नया सदस्य।
आ, एक और बचा है, कौन खाना चाहता है?
मैं ले लूंगा।
नहीं, मैं लूंगा।
नहीं, ये मेरा है।
अरे अभी करते हैं फैसला।
One two three.
देखो मैं जीत गया।
ये लीजिए।
शुक्रिया शिनचैन। औ।
अरे ये तो मुझे चाहिए था।
मुझे भी।
अरे वाह, यही सही मौका है, बहुत बढ़िया। शाबाश शाबाश शाबाश, जाओ जाओ जाओ, गोल कर दो कर दो कर दो। अरे अरे, अरे ये कौन सा प्रोग्राम लगा दिया बीच में?
मुझे ये वाला देखना था।
आज जो मैं चाहूंगा वही प्रोग्राम देखूंगा, छोड़ो इसे।
नहीं, आज मेरी बारी है।
नहीं, आज तो मेरी बारी है। ये टाइम टेबल हमने टीवी देखने के लिए बनाया था।
ओ, मैं भूल गया था, माफ करना।
आप कोई म्यूजिक प्रोग्राम लगा दीजिए।
ठीक है।
है प्यार तुमसे, प्यार तुमसे, प्यार तुमसे ही है मुझको।
मैं फ्रूट काट रही हूँ, किसे खाना है?
हाँ।
और अब आप स्वागत कीजिए सरगुत्सवा जी का।
आपसे मिलके खुशी हुई।
आप गाना सुनाएंगी?
जी जरूर। आज मैं जो गाना गाऊंगी वो दोस्तों की गहराई पर आधारित है।
आजकल मुझे ऐसा लगता है यही कि जब भी हम ऐसी अच्छी चीजें खाते हैं तो थोड़ा कम पड़ जाता है खाना।
क्या कर सकते हैं, सभी खाने की शौकीन हैं।
बिल्कुल सही कहा।
युनरो भैया क्या हमारे परिवार के हैं डैड?
तुम हमारे साथ आ जाते हो, इसी वजह से आजकल हमें खाना कम पड़ने लगा है।
सही कह रहे हो, मुझे पता ही नहीं चला था कि मैं तुम्हारे लिए भी खाना बनाने लगी हूँ।
लेकिन क्या करूँ, मुझे भी इसकी आदत सी हो गई है।
क्या आदत हो गई है?
हाँ?
मैं सोच ही रही थी कि आजकल इतना खर्चा क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि सारा खाना तुम खा लेते हो। अभी भी तुमने तीन कटलेट्स खाए।
क्या कहा आपने?
मेरी चोको चिप लौटा दो, मेरा बाकी सामान भी।
शिनचैन ऐसा मत कहो।
ये तुम कैसी बातें कर रहे हो?
और क्या, तुम्हें पूरा खाने को देते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि तुम ऐसा बर्ताव करोगे हमसे।
मिसेस नोहारा, आपने ही तो कहा था कि अब अच्छा है कि हमारा खाना बचता नहीं है।
ओ माफ कीजिएगा, क्या अब तुम मुझ पर इल्जाम लगाओगे? ये छेद है तभी ये सारी परेशानियां हैं।
क्या?
हाँ, पहले हमारी ये दीवार बिल्कुल ठीक थी, इसलिए हमें इसे फिर से ठीक कर देना चाहिए।
ये क्या कह रहे हैं आप?
हमें इस दीवार के छेद का कुछ करना होगा।
इसे बंद मत करना।
ये तो हमें करना ही पड़ेगा।
हाँ, रुक जाइए, पहले बैठकर इस बारे में बात कर लेते हैं। अगर आपने इसे बंद कर दिया तो फिर मेरे खाने का क्या होगा?
हम डिनर ले आए हैं।
आपका शुक्रिया।
आज से तुम्हें भी खाने के पैसे देने होंगे।
ठीक है, मैं आपकी बात समझ गया हूँ।
अच्छा, आज का टोटल है दो हजार आठ सौ सत्तासी रुपए।
हाँ?
तो सबका मिला के इतना हुआ कि तो योनरो को देने हैं एक हजार चार सौ चौवालीस रुपए।
हाँ, रुक जाइए, आपने इसे आधा आधा क्यों किया है? आपके परिवार में चार लोग हैं और मैं तो बस अकेला ही हूँ।
क्या कहा? ये तुम क्या कह रहे हो?
हाँ?
चार लोग हैं पर हिमावरी बस एक बच्ची है, shinchan भी छोटा है और मैं भी ज्यादा नहीं खाती।
हाँ?
और मैं भी तुमसे ज्यादा नहीं खाता हूं।
हाँ हाँ, तुम अकेले ही चार जनों का खाना खा लेते हो।
हाँ?
अगर इससे ज्यादा तुमने कुछ भी बोला तो तुम्हारा खाना और कम करवा दूंगी।
हाँ, अब मैं बोल भी क्या सकता हूँ, लेकिन मुझे ज्यादा वाला हिस्सा क्यों देना पड़ रहा है?
अरे अच्छा, मुझे नहीं लगा था कि तुम इतनी झिकझिक करोगे। हमें बस हमारे काम के पैसे चाहिए और कुछ नहीं,
क्या काम? कौन सा काम कर दिया?
तुम चुप रहो बेटा,
अरे अब ऐसा करने की क्या जरूरत पड़ गई?
क्योंकि हम लोग सारा सामान लाए हैं।
ऐसा ही है।
बिल्कुल सही कहा।
आप मुझे क्यों परेशान कर रहे हैं? आपको पता है मेरे लिए पैसों की क्या अहमियत है।
मुझे फर्क नहीं पड़ता, तुमने ही कहा था कि छेद बंद नहीं करना है।
हम्म हम्म
शुक्रिया तो दूर, हमारे घर का खाना खाकर हम पर ही रौब जमा रहे हो।
हम्म हम्म
मैं आपकी बात अच्छी तरह समझ गया। बस बहुत हो गया, आप दीवार के छेद को ठीक कर दो
अब कोई परेशानी नहीं होगी क्योंकि ये दीवार फिर से ठीक हो जाएगी।
और मैं अपने एग्जाम के लिए पढ़ सकता हूँ। हाँ?
यॉनरो, तुम फ्रेम बनाओ, मैं रिपेयर का सामान बनाता हूं।
हैं? रिपेयर का सामान तो मुझे बनाना था,
फैसला होगा स्टोन पेपर सीजर से।
क्यों ना हम ये फुटबॉल से पता करें।
क्यों ना इसका फैसला कार्ड खेलकर करें।
हम्म, अगर कार्ड खेलने हैं तो फिर सेवन ब्रिज खेलेंगे।
वो तो मुझे भी आता है।
चलो फिर खेलते हैं।
कुछ भी करो, बस जल्दी ठीक कर दो, समझे?
देखो, मैंने फ्रेम तैयार कर लिया है।
आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, सच में कमाल।
ऐसा है,
क्या मैं भी थोड़ा करूं प्लीज?
बस करो shinchan.
लो काम पूरा हो गया। <laughs> ऐसी पार्टियां होती रहनी चाहिए। और जूस लोगे क्या योनरो?
आपका शुक्रिया।
ये तो बहुत ही बढ़िया है।
स्वादिष्ट ठंडा ठंडा जूस।
और लो।
अच्छा। ला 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 ला।
अरे वाह।
ला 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 ला। अरे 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 आ, आ,
हाँ?
युनरो भैया एक बार फिर से कीजिए ना।
आ, मैं तो डर ही गया था।
क्या तुम ठीक तो हो?
चिंता मत कीजिए, मैं ठीक हूँ।
और तुम शिनचैन?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
चलो थोड़ा सा जूस और पी लेते हैं।
लाओ। आज मुझे बहुत अच्छा लग रहा है।
ये मेरा फेवरेट जूस है, मजेदार है ना? और लोगे क्या थोड़ा सा? है? बहुत अच्छा ये, बहुत अच्छा।
सही कहा।
अच्छा ये लो।
चलो एक ग्लास और ले लो। हाँ? अरे खत्म हो गया जूस मिर्ची।
अब और नहीं।
क्या कह रही हो, और कैसे नहीं है?
आप दोनों ने मिलकर सब तो पी लिया है।
सब पी लिया?
अरे अरे आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत करो, मेरे पास जूस रखा हुआ है। आ? हाँ? हाँ? अरे नहीं, ये क्या हो गया?
क्या तुम ठीक हो? ये यहाँ किसने लगा दिया था? हाँ?
वो कपड़ा हमारी दीवार पर बहुत जच रहा था।
ओ नहीं,
दीवार तो पहले से भी ज्यादा टूट गई है।
हाँ। जब से खुद।